नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Taiyarigk पर। आज है 22 अक्टूबर 2020 और 22 अक्टूबर से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश में एक महिला सुरक्षा अभियान सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है और परियोजना 180 दिनों का एक लंबा अभियान है जिसके तहत पुलिस और अन्य विभाग सार्वजनिक स्थानों पर महिलाओं की सुरक्षा को मजबूत करने की दिशा में काम करेंगे। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, कौन सा देश अक्टूबर के अंत तक अपने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन उम्मीदवार ब्री लाइफ का मानव परीक्षण शुरू करेगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए इजराइल। इजराइल देश अक्टूबर के अंत तक अपने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन उम्मीदवार ब्री लाइफ का मानव परीक्षण शुरू करेगा। अब यहाँ आया है इजराइल, तो इजराइल की राजधानी क्या है? तो इसकी राजधानी है यरूशलेम। इजराइल की मुद्रा इजरायली सेकेल और इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है? तो बेंजामिन नेतन्याहू और इजराइल के राष्ट्रपति रियूवेन रिवलिन। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में कौन सा पहला राज्य है जिसने मास्क की कीमतों पर सीमा लगाई है? सही आंसर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य ने मास्क की कीमतों पर सीमा लगाई है। और यहाँ आया है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में रिलायंस जियो किस देश में क्वालकॉम कंपनी के साथ मिलकर फाइव जी तकनीक का सफल परीक्षण किया है? इसका सही आंसर है option A America. Next question कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में कौन सा क्रिकेटर लगातार आईपीएल के दो मैचों में शतक लगाने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? सही आंसर है option A Shikhar Dhawan. Shikhar Dhawan IPL इतिहास में पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने लगातार दो मैचों में दो शतक लगाए और शिखर धवन ने आईपीएल में पाँच हज़ार रन बनाने वाले पांचवें बल्लेबाज बन गए हैं। कितने रन बनाने वाले? तो पाँच हज़ार। पाँच हज़ार रन बनाने वाले पांचवें बल्लेबाज बन गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 21 अक्टूबर। 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया है। और 21 अक्टूबर को एक और दिवस मनाया गया है, ये कौन दिवस है? तो विश्व आयोडीन अल्पता दिवस, ये भी 21 अक्टूबर को मनाया गया है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में वर्ल्ड Bank ने गरीब देशों को कोरोना वायरस से निपटने हेतु कितने रुपए देने की घोषणा की है? सही आंसर है ऑप्शन ए 25 बिलियन डॉलर। विश्व Bank ने गरीब देशों को कोरोना वायरस से निपटने के लिए 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। यह राशि उन गरीब देशों की मदद करने के लिए है जो मौजूदा कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बड़े पैमानों पर चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में बड़े राज्यों में विधानसभा चुनाव लड़ रहे उम्मीदवारों द्वारा अधिकतम खर्च की नई सीमा क्या है? सही आंसर है ऑप्शन ए तीस दशमलव आठ जीरो लाख रुपए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में पहली बार मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का शिलान्यास किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए असम। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने असम में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है और इससे क्षेत्र में 20 लाख रोजगार के अवसर पैदा होंगे। अब यहाँ आया है असम, तो असम की राजधानी है दिसपुर। असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल और असम के राज्यपाल कौन है? तो जगदीश मुखी। और असम में राज्यसभा में सीटों की संख्या, तो राज्यसभा में सीटों की संख्या सात, लोकसभा में चौदह और विधानसभा में एक सौ छब्बीस सीटें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में नीति आयोग ने किसके सहयोग से टेक्नोलॉजी क्लाउड इनोवेशन सेंटर की स्थापना की घोषणा की है? सही आंसर है option C Amazon web service. अब यहाँ आया है नीति, तो नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. क्या है? National institution for transforming India. और इसका गठन कब हुआ? तो इसका गठन हुआ था एक जनवरी 2015 को। एक जनवरी 2015 को इसका गठन हुआ था। और नीति आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो इसके अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी, जो कि हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you.